आज हमारा टॉपिक है Mudaliar Committee. ये कमेटी का जो दूसरा नाम है वो है health survey and planning committee और इस कमेटी के चेयरमैन थे doctor A L Mudaliar. Okay, so इन्हीं के नाम से इस कमेटी का नाम हम जानते हैं। ये कमेटी भोर कमेटी के बाद आई थी और इस कमेटी का जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि हेल्थ केयर सेंटर्स जो हैं या हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ जो उस टाइम पे इंडिया में प्रोविज़न हो रहा था उसके करंट स्टेटस के बारे में एसेस करना। Okay, so to assess the state of health care field and to measure the progress achieved after implementing the result of या suggestions of Bhore committee. So Bhore committee हम जानते हैं कि भोर कमेटी सेटअप हुई थी 1943 में और उसका जो रिपोर्ट सबमिशन हुआ था वो 1946 में हुआ था। जिस ईयर में रिपोर्ट सबमिशन हो रहा है उस ईयर के नाम से हम कमेटी को जान रहे हैं। तो यहाँ पे 1946 में क्योंकि भोर कमेटी का रिपोर्ट सबमिट हुआ था तो Bhore committee will be known as the Bhore committee of 1946। Okay, so Bhore committee ने 1946 में जो रिकमेंडेशंस दिए थे उसको इम्प्लीमेंट करने के बाद क्या चेंजेस आए हैं, क्या पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट्स आए हैं हेल्थ सेक्टर में, इस बात को एसेस करने के लिए सेकंड कमेटी बनाई गई थी जिसको हम Mudaliar Committee के नाम से जानते हैं। ओके, सो ये कमेटी अपॉइंट की गई थी 1959 में और इस कमेटी ने एसेस करने के बाद, सर्वे करने के बाद अपना जो रिपोर्ट था वो दिया था 1962 में। तो Mudaliar committee will be known as the committee in the year 1962। Okay, so इस कमेटी के क्या रिकमेंडेशंस थे? इस कमेटी का रिकमेंडेशन जो सबसे पहला था वो ये था कि पहले दो फाइव ईयर प्लान्स जो हो चुके थे उस टाइम पे, उनके जितनी भी प्रोग्रेसेस थे उनको कंसोलिडेट करना। कंसोलिडेट करने का मतलब है मजबूत बनाना। ओके, सो ऑलरेडी उस टाइम पे हम बात कर रहे हैं 1959 से लेकर 1962 के अंदर तक, तो इस दौरान ऑलरेडी फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स जो थे वो दो फाइव ईयर प्लान्स हो चुके थे, उनके प्रोग्रेस जो थे उनको एसेस किया गया और ये दे ये कहा गया कि इनके जो प्रोग्रेसेस हैं उनको और मजबूत बनाना है ताकि आगे जो हेल्थ केयर फैसिलिटी है वो और ज़्यादा स्ट्रेंथन हो सके। ओके, सेकेंड उन्होंने ये रिकमेंडेशन दिया था कि जिस तरीके से उस टाइम पे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज थी उस तरीके से हेल्थ सेक्टर के लिए भी एक ऐसा एक स्ट्रेटजी होना चाहिए जिसको उन्होंने कहा ऑल इंडिया हेल्थ सर्विसेज। तो उन्होंने कहा कि creation of all India health services जैसे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ऑलरेडी उस टाइम पे थी। ओके, थर्ड उन्होंने कहा कि जितनी भी प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं पी एच सीज़ हैं उनको, जो एग्जिस्टिंग हैं, जो बन चुकी हैं, उनको स्ट्रेंथन किया जाए, उस पर ज़्यादा फोकस दिया किया जाए रादर दैन न्यू बनाने के। ओके, सो उनके ये इनके इस रिकमेंडेशन का मतलब था कि नए पी एच सीज़ बनाने से पहले एट प्रेजेंट ज़्यादा ज़रूरत है कि जो पी एच सीज़ बनी हुई हैं उन उन पे फोकस करने की, उनके फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव करने की और उन्हें स्ट्रेंथन करने की। ओके, नेक्स्ट उन्होंने कहा कि कोई भी पीएचसी मैक्सिमम 40,000 पॉपुलेशन लोगों से ज़्यादा सर्व नहीं करेगी, मतलब एक पीएचसी के अंडर 40,000 लोगों से ज़्यादा कवरेज नहीं होना चाहिए। तो 40,000 से ज़्यादा है तो सेकेंड पीएचसी वहाँ पे सेटअप होनी चाहिए। ओके, एंड लास्ट उन्होंने ये रिकमेंडेशन दिया था कि जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं उनके एफिशिएंसी को, उनके काम को इतना स्ट्रेंथन कर देना चाहिए कि वो एक रेफरल सेंटर के तौर पर बेटर काम कर सकें, क्योंकि जो पीएचसी सीएचसी में जाते हैं, सब सेंटर्स में जाते हैं, वो पेशेंट्स अगर कॉम्प्लिकेटेड मेडिकल कंडीशन के साथ हैं तो नॉर्मल सी बात है कि उस पीएचसी में उतनी अवेलेबिलिटी नहीं होगी फैसिलिटीज़ की, तो रेफ़र कहाँ किया जाएगा? डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स पे। तो डिस्ट्रिक्ट सेंटर एक रेफरल सेंटर की तरह काम करेगा और उस रेफरल, एक अच्छे रेफरल सेंटर की तरह काम करने के लिए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को, फैसिलिटीज़ को, हेल्थ केयर सर्विसेज को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। ये ये इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस थे जो Mudaliar Committee ने दिए थे। ओके, सो यहाँ पे हमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं MCQ के लिए वो क्या है? पहली चीज़ कि ये किस ईयर में ऑर्गेनाइज़ किया गया या सेटअप किया गया या इस्टेब्लिश किया गया, वो था ईयर 1959। और इस कमेटी ने अपना रिपोर्ट किस ईयर में दिया था? 1962 में। ओके, सो नेक्स्ट है कि इस कमेटी के चेयरमैन कौन थे? वो थे डॉक्टर ए एल मुदलियार। इस कमेटी का दूसरा नाम क्या है? Health survey and planning committee. और हम जानते हैं कि भोर कमेटी का दूसरा नाम था health survey and development committee. Okay, so हम कंफ्यूज नहीं होंगे इन दोनों में। नेक्स्ट है कि ये कमेटी क्यों बनाई गई थी? इस कमेटी के दो उद्देश्य थे। एक उद्देश्य था कि हेल्थ केयर फैसिलिटी जो थी उसका करंट स्टेटस कैसा है वो जानना, और सेकंड जो ऑब्जेक्टिव था इस कमेटी का वो भोर कमेटी के रिकमेंडेशन को फॉलो करने के बाद क्या कंडीशन है, क्या इम्प्रूवमेंट आया है उस चीज़ को। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि भोर कमेटी के रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करने के बाद उसका जो एक सर्वे है या उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट है वो जानने के लिए जो कमेटी बनाई गई थी वो थी Mudaliar Committee. तो ये दो ऑब्जेक्टिव हैं इसके। नेक्स्ट रिकमेंडेशन की बात करें तो रिकमेंडेशंस में पहला था कि first two year five first two five year plans की जो प्रोग्रेस है उन्हें और मजबूत करना, कंसोलिडेट करना। सेकेंड है ऑल इंडिया हेल्थ सर्विसेज का क्रिएशन, जैसे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हैं। थर्ड था कि पी एच सीज जो एग्जिस्टिंग हैं उन्हें स्ट्रेंथन करना, बजाय नए पी एच सीज़ बनाने के। नेक्स्ट था कि कोई भी पी एच सी फोर्टी थाउजेंड लोगों के पॉपुलेशन से ज़्यादा को कवर नहीं करेगी। एंड लास्ट था कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स को स्ट्रेंथन करना ताकि वो एक अच्छे रेफरल सेंटर्स की तरह काम कर सकें। ओके, सो ये था Mudaliar Committee के बारे में। आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक दिया गया है, आप उसे क्लिक करें, डाउनलोड करें। आ, हमारे ऐप में आपको सारी कमिटीज़ के बारे में, इंपॉर्टेंट स्कीम्स के और क्वेश्चंस के बारे में Notes और इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। Thank you.